Devendra Academy में आपका स्वागत है। तो बहुत दिनों बाद आपके लिए वीडियो आ रही है। जैसा कि आपको पता है कि अब आपकी त्रैमासिक परीक्षा बहुत ही नज़दीक आ रही है, तो ये वीडियो आपके लिए है। इसमें आपको वीडियो में आपको टाइम टेबल बताया जा रहा है, ठीक है, जो आपकी त्रैमासिक परीक्षा स्टार्ट होने वाली है बारह तारीख से, ठीक है, बारह तारीख से आपकी त्रैमासिक परीक्षा स्टार्ट होगी। तो उसका टाइम टेबल इशू हो चुका है। एक्चुअली ये टाइम टेबल इक्कीस आठ दो हज़ार तेईस को इशू हो गया था, लेकिन मैं थोड़ा लेट वीडियो लेकर आ, आया हूँ। तो जिन लोगों ने भी ये टाइम टेबल अभी तक नहीं देखा है तो वो टाइम टेबल को देख लें और इसको भी नोट भी कर लें आप, ठीक है। ये आपका टाइम टेबल है, इसी के अकॉर्डिंग आपकी त्रैमासिक परीक्षा होगी। तो टाइम टेबल आप देख लें, इसमें मैंने नौवीं, दसवीं, ग्यारहवीं, बारहवीं चारों कक्षाओं के टाइम टेबल इसमें इंक्लूड किए हैं। तो आपको इस वीडियो के माध्यम से आपको नाइन्थ, टेंथ, इलेवेंथ और ट्वेल्थ चारों क्लास के बच्चों को टाइम टेबल देख लेना है, नोट कर लेना है। इसी के अकॉर्डिंग आपकी त्रैमासिक परीक्षा कंडक्ट कराई जाएगी। और इस वीडियो के बाद में मैं आपको जो आपका कंटेंट रहेगा, जो त्रैमासिक परीक्षा में आपको जो सिलेबस आना है और कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस भी मैं आपको प्रोवाइड कराऊंगा। तो अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर दें, ताकि जो भी मैं नेक्स्ट वीडियो अपलोड करूं तो उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। आपको पता है कि मैं हर वर्ष, हर साल त्रैमासिक, अर्धवार्षिक और वार्षिक परीक्षा का सारा का सारा जो मैटर है, जो कंटेंट है, वो मैं आपको लेकर आता हूं। तो ऐसे ही अगर आप जुड़े रहेंगे मेरे साथ तो आपको सभी परीक्षाओं के आपको सॉल्यूशन भी दिए जाएंगे, पेपर भी दिए जाएंगे और पेपर का सॉल्यूशन भी दिया जाएगा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी प्रोवाइड कराए जाएंगे, टाइम टेबल भी प्रोवाइड कराए जाएंगे, सब कुछ आपको पूरा का पूरा कंटेंट, पूरा का पूरा मैटर आपको प्रोवाइड कराया जाएगा मेरे चैनल पर। तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। जो नए बच्चे हैं जिन्होंने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, वो उस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, Devendra Academy को, ठीक है। तो देखिए, ये नोटिफिकेशन था जो लोक शिक्षण संचालनालय मध्य प्रदेश द्वारा ये रिलीज हुआ था। ये इक्कीस आठ दो हज़ार तेईस, मतलब इक्कीस अगस्त को रिलीज हो चुका था, ठीक है। मैं थोड़ा लेट अपलोड कर रहा हूँ, वो बात अलग है। तो जिन लोगों ने भी नहीं देखा है वो अच्छे से देख लें, ठीक है। ये नोटिफिकेशन पढ़ लें आप। ये पूरा नोटिफिकेशन है जो कि पूरा प्रोफेशनल है और मध्य प्रदेश जो आपका लोक शिक्षण संचालनालय मध्य प्रदेश भोपाल द्वारा पूरा का पूरा दिया गया है। ये देखिए, ये आपका यहाँ पे जो टाइम टेबल है वो है आपका नौवीं और दसवीं का। नौवीं और दसवीं का टाइम टेबल एक साथ आया है और ग्यारहवीं और बारहवीं का टाइम टेबल एक साथ आया है, क्योंकि इन दोनों की सब्जेक्ट और डेट सेम ही है, तो इनको एक साथ इंक्लूड किया गया है।
अच्छे से देख लें आप। ये देखिए, ये कक्षा नौवीं और दसवीं का टाइम टेबल है, इसको आप अच्छे से देख लें। यहाँ पे आपको विषय दिया गया है, यहाँ पे दिन, यहाँ पे दिनांक और यहाँ पे क्रमांक, क्रमांक, दिनांक, दिन और विषय, ये आपको चार कॉलम यहाँ पे आपको दिखाई दे रहे होंगे। पूरी टोटल आपको यहाँ पे क्रमांक नौ है, मतलब नौ आपके पेपर कंडक्ट कराए जाते हैं। स्पेशली जिनका जो रहता है वो बात अलग है, लेकिन नौ पेपर होते हैं टोटल, ठीक है। इसमें लैंग्वेजेस जुड़ी होती हैं, इंग्लिश, हिंदी, उर्दू, ठीक है, इस टाइप से आपकी लैंग्वेजेस जुड़ी होती हैं, जिस कारण से आपके यहाँ पे नौ पेपर आपको बताए जा रहे हैं। तो देखिए, जिन लोगों का अंग्रेजी का नाइन्थ टेंथ वाली का अंग्रेजी का जो पेपर होने वाला है वो आपका बारह नौ दो हज़ार तेईस को होगा, मंगलवार को होगा, ठीक है। ये आपका पहला पेपर होगा, नौवीं और दसवीं वालों का साथ में ही होगा, ठीक है। टाइमिंग आपको यहाँ पे दी हुई है, टाइमिंग आपकी कॉमन रहेगी नौ से बारह, नौ से बारह आपका पेपर होगा, नौवीं वालों का भी और दसवीं वालों का भी, और साथ में ही होगा बारह नौ दो हज़ार तेईस को, यानी कि बारह सितंबर को, ठीक है। तो बारह नौ दो हज़ार तेईस को मंगलवार को आपका अंग्रेजी का पेपर होगा। तेरह नौ दो हज़ार तेईस को बुधवार को आपका हिंदी का पेपर होगा। इसके बाद चौदह नौ दो हज़ार तेईस गुरुवार को आपका संस्कृत का पेपर होगा और पंद्रह नौ दो हज़ार तेईस यानी कि शुक्रवार को आपका विज्ञान का पेपर होगा। सोलह नौ दो हज़ार तेईस शनिवार को सामाजिक विज्ञान का पेपर होगा। इसके बाद सत्रह तारीख का आपका गैप रहेगा, सत्रह का आपका गैप रहेगा, संडे रहेगा सत्रह को। इसके बाद अठारह नौ दो हज़ार तेईस यानी कि सोमवार, सोमवार को आपका गणित का पेपर होगा। उन्नीस नौ दो हज़ार तेईस मंगलवार को आपका, जिन लोगों ने ये लैंग्वेजेस ली हुई हैं, जिनके ये लैंग्वेज हैं, उनका पेपर होगा, जैसे कि मराठी हो गया, गुजराती, पंजाबी, सिंधी, पेंटिंग, गायन, वादन, तबला, पखावज, कंप्यूटर, ये सारी जिन लोगों ने भी ये सब्जेक्ट, पर्टिकुलर सब्जेक्ट सेलेक्ट किए हुए हैं, तो उनका पेपर उन्नीस नौ दो हज़ार तेईस यानी कि मंगलवार को होगा। इसके बाद बीस नौ दो हज़ार तेईस को बुधवार को उर्दू का पेपर होगा, जिन लोगों ने उर्दू ली हुई है। और इक्कीस नौ दो हज़ार तेईस यानी कि गुरुवार को ये आपका स्पेशल पेपर होता है, स्पेशल सब्जेक्ट होते हैं जो अलग से सिलेक्ट किए जाते हैं, ठीक है। एन एस क्यू एफ के समस्त विषय रहेंगे इसमें, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस रहेंगे, ये जो सब्जेक्ट हैं ये अलग से चूज़ किए जाते हैं। तो जिन लोगों ने सब्जेक्ट चूज़ किए हैं उनका पेपर इक्कीस नौ दो हज़ार तेईस गुरुवार को होगा। तो ये कक्षा नौवीं और दसवीं वालों का ये पूरा का पूरा टाइम टेबल है। तो कक्षा नौवीं और दसवीं वाले इसको अच्छे से स्क्रीनशॉट ले लें, इसको नोट कर लें, ठीक है। इसके बाद हम आगे बढ़ते हैं और अब हम बताते हैं ग्यारहवीं और बारहवीं वालों का टाइम टेबल। इसको आप ध्यान से पढ़ लें, यहाँ पे निर्देश दिए हुए हैं, इसको आपको ध्यान से पढ़ लेना है। तो आप स्क्रीन पर जो निर्देश आपको यहाँ पे दिखाए जा रहे हैं उनको आप अच्छे से पढ़ लें, ठीक है। अब हम आगे बढ़ते हैं और अब हम इलेवेंथ और ट्वेल्थ के टाइम टेबल पर आते हैं। तो इलेवेंथ और ट्वेल्थ वाले बच्चे भी ये टाइम टेबल अच्छे से देख लें।
ये देखिए, एक कक्षा ग्यारहवीं और बारहवीं वालों का टाइम टेबल है। तो इसमें भी पैटर्न सेम है, जैसा कि मैंने आपको नाइन्थ और टेंथ वालों के लिए बताया है, सेम वही पैटर्न है इसमें भी। इसमें आपको यहाँ पे क्रमांक, दिनांक, दिन, समय और विषय, ये यहाँ पे आपको दिए गए हैं आपको पांच कॉलम। पांच कॉलम में इसमें आपको टाइम अलग से ऐड कर दिया गया है क्योंकि अलग अलग टाइमिंग है, ठीक है। तो इसमें आप टाइमिंग का विशेष ध्यान रखें। तो देखिए, ये जो आपका पहला जो आपका पेपर होने वाला है वो आपका बारह नौ दो हज़ार तेईस को होने वाला है, यानी कि मंगलवार को। इसका टाइम रहेगा पेपर का नौ से बारह बजे तक, नौ से बारह बजे तक ये मनोविज्ञान का पेपर होगा आपका। दूसरा जो आपका पेपर होगा वो भी बारह को ही होगा, दूसरा पेपर भी बारह को ही होगा, लेकिन इसकी टाइमिंग चेंज होगी। इसकी टाइमिंग आपकी दोपहर दो बजे से पाँच बजे तक होगी। इसमें आपके सब्जेक्ट होंगे भौतिक शास्त्र, अर्थशास्त्र, animal husbandry, milk trade, poultry farming and fisheries, विज्ञान के तत्व, भारतीय कला का इतिहास। इसके बाद आपका तेरह को दो शिफ्ट में पेपर चल रहा है, एक नौ से बारह की शिफ्ट में, ठीक है। यहाँ पे आप ध्यान से देख लें थोड़ा सा इसको। ये देखिए, नौ से बारह की शिफ्ट वाला पेपर, एक शिफ्ट नौ से बारह की रहेगी, दूसरी रहेगी आपकी दो से पाँच की। तो दो शिफ्ट में आपका पेपर होगा, मतलब हर दिन आपके दो दो शिफ्ट में पेपर होंगे। तो बारह तारीख को पहली शिफ्ट में आपका पेपर होगा मनोविज्ञान का, दूसरी शिफ्ट में आपका ये पेपर होगा, ये पेपर, ठीक है। इसके बाद जो हमारा नेक्स्ट है थर्ड पेपर है वो तेरह नौ दो हज़ार तेईस यानी कि बुधवार को होगा। इसमें आपका टाइमिंग नौ से बारह रहेगा सुबह वाली शिफ्ट में। इसमें आपका ड्राइंग एंड डिजाइन होगा। और दूसरी जो शिफ्ट होगी आपकी उसमें आपका दोपहर दो से पाँच तक आपका हिंदी होगा, ठीक है। इसके बाद हम पांचवें पेपर की ओर बढ़ते हैं। पांचवा जो पेपर है हमारा, पांचवा पेपर चौदह नौ दो हज़ार तेईस को यानी कि गुरुवार को होगा। नौ से बारह वाली शिफ्ट में आपका बायोटेक्नोलॉजी, गायन वादन, तबला पखावज। इसके बाद जो आपका दोपहर वाली शिफ्ट में दोपहर दो बजे से पाँच बजे तक की शिफ्ट में आपका जो पेपर होगा वो आपका अंग्रेजी का होगा। सातवां जो आपका पेपर होगा वो आपका शुक्रवार को प्रातः नौ से बारह तक आपका इंफॉर्मेटिक प्रैक्टिसेस। आठवां जो पेपर होगा वो भी आपका शुक्रवार को ही होगा, दो से पाँच की शिफ्ट में होगा, जीव विज्ञान का होगा। इसके बाद आपका सोलह नौ दो हज़ार तेईस शनिवार को आपका नौ से बारह वाली शिफ्ट में संस्कृत का होगा और दोपहर दो बजे से पाँच बजे वाली में आपका रसायन शास्त्र, इतिहास, व्यवसाय अध्ययन, element of science and mathematics useful for agriculture, drawing and painting, गृह प्रबंध, पोषण एवं वस्त्र विज्ञान। ये आपका आपकी दस पेपर होगा। इसके बाद जो ग्यारहवां पेपर है आपका, वो आपका अठारह नौ दो हज़ार तेईस सोमवार को नौ से बारह होगा समाजशास्त्र का। अठारह नौ दो हज़ार तेईस सोमवार को बारह से पाँच आपका गणित होगा। और नेक्स्ट आपका उन्नीस नौ दो हज़ार तेईस मंगलवार को नौ से बारह बजे तक एन एस क्यू एफ की समस्त विषय शारीरिक शिक्षा ये होगा, ठीक है। चौदह चौदहवा जो आपका पेपर है उन्नीस नौ दो हज़ार तेईस मंगलवार को दोपहर दो बजे से पाँच बजे तक की जो शिफ्ट होगी उसमें आपका राजनीति शास्त्र का होगा। पंद्रहवा और सोलहवा पेपर आपका बीस तारीख को होगा, ये आपका बुधवार को होगा। प्रातः नौ से बारह बजे वाली जो शिफ्ट होगी उसमें आपका उर्दू और मराठी का होगा। और दो बजे से पाँच बजे तक आपका भूगोल, crop production and horticulture, still life and design, शरीर रचना क्रिया विज्ञान एवं स्वास्थ्य, शरीर रचना क्रिया विज्ञान एवं स्वच्छता, ये आपके पेपर होंगे। इसके बाद जो सत्रहवां पेपर है आपका वो इक्कीस नौ दो हज़ार तेईस को होगा, गुरुवार को नौ से बारह की शिफ्ट में होगा। इसमें आपका लेखा शास्त्र, कृषि, कला समूह शामिल रहेगा। तो ये आपकी कक्षा इलेवेंथ और ट्वेल्थ मतलब ग्यारहवीं और बारहवीं वालों के सभी पेपर के टाइम टेबल है कि कौन सा पेपर आपको किस टाइमिंग पर और किस दिन और किस डेट को होंगी। तो इस टाइम टेबल को आप अच्छे से नोट कर लें, जो आपके दोस्त हैं उनको भी शेयर कर दें और इसी के अकॉर्डिंग आप अपनी तैयारी भी कंप्लीट रखें। तो अगर आपको मैटर नहीं मिला है कि क्या क्या आना है तो वो भी मैं आपको प्रोवाइड कराऊंगा। तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें ताकि जैसे ही मैं नेक्स्ट वीडियो अपलोड करूं तो उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। Thank you.